शहर में ठंड से बचने के लिए कोई प्रशासनिक इंतजाम न होने के कारण गरीब और असहाय लोग रात में फुटपाथ पर सोने को मजबूर हैं। यह स्थिति निर्दयी है, क्योंकि एस एन मेडिकल कॉलेज और जिला अस्पताल में भी मरीजों के तीमारदार खुले आसमान के नीचे सो रहे हैं, जो उनकी सुरक्षा को खतरे में डालता है। प्रशासन को इस मामले में सकारात्मक कदम उठाने चाहिए ताकि शहर के असहाय लोगों को ठंड से बचाया जा सके।
उत्तर प्रदेश में बढ़ती कड़ाके की ठंड ने सरकार को कठिनाइयों में डाल दिया है। सर्दी से राहत पहुंचाने के लिए सरकार ने प्रत्येक जिले को एक अलग से बजट भेजा है, लेकिन स्थानीय निवासियों का कहना है कि इस कड़ाके की ठंड में सरकार द्वारा उचित इंतजामात करने में कमी हो रही है।
मैं हूँ एस एन मेडिकल कॉलेज. ना ना, ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है, ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है यहाँ पर। तो बाहर ही लोग बाग बैठते हैं, यही हो रहा है।
जिले के अधिकारियों को सरकार द्वारा रैन बसेरा और अलाव की व्यवस्था कराने के निर्देश दिए गए हैं, लेकिन इसकी तैयारियों में नकारात्मकता दिखाई दे रही है। गरीब और असहाय लोग ठंड से बचने के लिए कोई दूसरा सहारा महसूस नहीं कर रहे हैं और रैन बसेरों वालों के लिए भी उचित इंतजाम करने में कमी हो रही है। जबकि सरकार ने प्रत्येक जिले को बजट प्रदान किया है, लेकिन इसका व्यय सही तरीके से नहीं हो रहा है। गरीब लोगों को खुले आसमान में रात बिताने को मजबूर होना पड़ रहा है, जो उनकी सुरक्षा के संबंध में चिंता पैदा कर रहा है।
सर्दी तो साहब खूब पड़ रही है इस समय पे। हम जब सो रहे हैं Agra कॉलेज में रोड पे ही। नैन बसेरा तो है नहीं भैया इधर कोई।
स्थानीय निवासियों ने सरकार से त्वरित कदम उठाने की मांग की है ताकि ठंड में सभी को सुरक्षित रखा जा सके और गरीबों को भी स्वस्थ रहने का अधिकार मिले। एस एन मेडिकल कॉलेज और जिला अस्पताल में भी ठंड के खिलाफ अलाव के इंतजाम में कमी हो रही है, जिससे लोगों को सही स्वास्थ्य सुरक्षा प्रदान करने में कठिनाई हो रही है। सरकार को इस मामले में त्वरित कदम उठाने की जरूरत है ताकि ठंड में सभी को सुरक्षित किया जा सके और लोगों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए सही साधन प्रदान किए जा सके। Seanews के लिए गोपाल शर्मा की रिपोर्ट।